जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए आज जानते हैं कि कैकेयी ने श्री राम के लिए चौदह वर्षों का ही वनवास क्यों मांगा, तेरह या पंद्रह वर्षों का क्यों नहीं, या फिर आजीवन क्यों नहीं। जो पहला कारण था वो था राजनीतिक कारण। हम सभी जानते हैं कि रामायण त्रेता युग की कहानी है। उस दौरान एक नियम था, अगर कोई राजा चौदह साल के लिए अपना राज्य छोड़ देगा तो वह उस साम्राज्य पर अपने सभी वंशानुगत अधिकार को खो देगा। वह अन्य किसी परिस्थिति में या युद्ध में किसी अन्य माध्यम से उसे वापस जीतकर राज्य को पुनः प्राप्त कर सकता है, लेकिन वह अपने वंश के आधार पर, शाही खून होने के आधार पर अपने अधिकार का दावा नहीं कर सकता था। वाल्मीकि रामायण के अयोध्या कांड में ऋषि वाल्मीकि द्वारा इस नियम का उल्लेख किया गया है कि कैकेयी एक राजनीतिक व्यक्ति थी और राजनीतिक व्यक्ति होने के कारण वह इस कानून के बारे में जानती थी, इसीलिए उसने राम के वनवास के लिए ठीक चौदह साल का समय मांगा था। इसलिए अगर राम वापस आ भी जाते तो भी वे साम्राज्य पर किसी भी अधिकार का दावा नहीं कर सकते थे। हालांकि यह पूरी तरह से एक अलग कहानी है। भरत ने सिंहासन को स्वीकार करने से ही इनकार कर दिया और अगले चौदह वर्षों तक भगवान राम के प्रतिनिधि के रूप में उन्होंने शासन किया। द्वापर युग में भी ये नियम था, लेकिन वहाँ राजा तेरह साल तक यदि अपना साम्राज्य खो देता है तो वह राज्य का वंशानुगत अधिकारी नहीं रह जाता। और यही कारण था कि दुर्योधन ने पांडवों से तेरह साल, बारह सालों का वनवास और एक साल का अज्ञातवास की मांग की थी। ये हम सभी जानते हैं कि कैकेयी को राजा दशरथ ने दो वचन दिए थे और उन्हीं वचन को आधार पर उसने अपने पुत्र को राज्याभिषेक और श्री राम को चौदह वर्षों का वनवास मांगा था। एक कारण यह भी था कि कैकेयी ने यह सोचा था कि यदि भगवान श्री राम चौदह वर्षों तक अयोध्या से दूर, प्रजा से दूर रहेंगे तो प्रजा पर उनका प्रभाव कम हो जाएगा, क्योंकि प्रजा श्री राम को बहुत प्यार करती थी। उन्हें लगा कि लोग उन्हें भूल जाएंगे और इतने समय तक भरत भी अपना राज्य स्थिर करके अपनी स्थिति को मजबूत कर लेंगे, क्योंकि यह सब भगवान की ही माया थी और वह यही चाहते थे कि उन्हें चौदह वर्षों का ही वनवास मिले। लेकिन ऐसा ही क्यों? अब आप सोच रहे होंगे कि भगवान विष्णु के श्री राम के रूप में इस धरती पर अवतार लेने का मुख्य उद्देश्य ही अधर्म रूपी रावण का अंत करना था, जिसके लिए वे वनवास गए थे। लेकिन माता सीता का अपहरण एवं रावण से युद्ध तो उनका आखिरी वर्ष में ही हुआ था। जब रावण से युद्ध करने और उसका अंत करने में उनको केवल एक ही वर्ष का समय लगा, तो बाकी तेरह वर्षों का वनवास उन्होंने क्यों चुना?
इसके पीछे भी कुछ खास कारण है। रावण एक परम प्रतापी राजा था, जिसने भगवान ब्रह्मा एवं शिव की तपस्या करके अनेक ऐसे अस्त्र शस्त्र प्राप्त किए हुए थे जो समस्त देवताओं, राक्षसों, मानवों इत्यादि पर विजय पाने को पर्याप्त थे। ये ध्यान देने वाली बात है कि भगवान श्री राम ने कभी भी अपने आप को भगवान के रूप में नहीं दिखाया। उन्होंने सदैव अपने आप को एक साधारण इंसान की तरह ही प्रस्तुत किया। इसी यही कारण था कि भगवान को वो सारे रीति रिवाज मानने थे, वो सारे कार्य करने थे, जिससे यह लगे कि एक साधारण इंसान ने मेहनत से और अपने परिश्रम के आधार पर ही रावण का अंत किया था। साथ ही रावण को कई वर भी प्राप्त थे, जिस कारण उसका वध करना अत्यंत कठिन था। उसकी सेना में कई ऐसे योद्धा भी थे जिनका वध करने के लिए भगवान श्री राम को कई देवीय अस्त्रों शस्त्रों की आवश्यकता थी। हालांकि उन्हें अपने राजगुरु महर्षि वशिष्ठ और महर्षि विश्वामित्र से कई दैवीय अस्त्र प्राप्त हुए थे, किंतु रावण से युद्ध करने के लिए केवल यही पर्याप्त नहीं थे। इसीलिए उन्होंने वनों में घूम घूम कर कई सिद्ध ऋषियों से भेंट की और उनकी समस्याएं जानी। उन्होंने सभी को अपना उद्देश्य बताया और अपनी शक्ति एवं भक्ति का परिचय देकर उनसे दैवीय अस्त्र प्राप्त किए। इस प्रकार भगवान श्री राम को ऋषि मुनियों से अस्त्र शस्त्र का संग्रह करने में कुछ समय की आवश्यकता थी। रावण की नगरी लंका में थी, जो समुद्र के उस पार थी, लेकिन उसके लाखों राक्षस और सैनिक छावनियां समुद्र के इस पार भारत के कई राज्यों एवं वनों में फैली हुई थी। यदि भगवान श्री राम सीधे लंका पर चढ़ाई करते और आक्रमण करने की कोशिश करते तो पीछे से रावण की राक्षसी सेना द्वारा भी आक्रमण किया जा सकता था। ऐसे समय में शत्रु भारी पड़ सकता था, क्योंकि वह सेना को आगे और पीछे दोनों ही ओर से आघात पहुंचा सकता था। इसीलिए तेरह वर्षों तक भगवान श्री राम ने अपने मार्ग के वनों में मुख्यतया दंडकारण्य वन, जो अत्यंत विशाल और रावण के राक्षसों का गढ़ था, उसमें घूम घूम कर रावण की राक्षसी योद्धाओं का वध किया था। और इस दौरान भगवान श्री राम और लक्ष्मण ने रावण के सैनिकों की कई छावनियां भी ध्वस्त की एवं कई मायावी राक्षसों का अंत भी किया। रावण अपने अहंकार एवं भोग विलासिता में इतना डूबा हुआ था कि वह इस ओर ध्यान ही नहीं दे पाया और इसी का लाभ उठाकर भगवान श्री राम ने इस ओर की धरती को राक्षस विहीन कर दिया।
और इस प्रकार तेरह वर्षों तक प्रभु श्री राम ने अपने अस्त्र भंडार, शस्त्र भंडार में अनेक ऐसे अस्त्र शस्त्र एकत्रित कर लिए जो रावण की सेना के लिए पर्याप्त थी और उसे नष्ट करने के लिए पर्याप्त था। और इसी से उन्होंने आधी राक्षसी सेना को पहले ही वध कर दिया, उसका अंत कर दिया और आधी जो राक्षसी सेना थी उसको भगवान श्री राम ने समुद्र पार करके पूर्ण किया। जय श्री राम।